हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Priyanka learning Classes में। छियासठवीं बीपीएससी को ध्यान में रखकर बिहार लोक सेवा आयोग का साइंस का क्वेश्चन बैंक करवाया जा रहा है ताकि आप लोग को एक आइडिया लग सके कि आयोग द्वारा कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है। साथ ही एक रिवीजन सीरीज भी हो जाएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं साइंस के क्वेश्चन। चलिए हम लोग देखते हैं छियालीसवीं बीपीएससी में जो क्वेश्चन आए थे समान विज्ञान के, उसके क्वेश्चन को। तो पहला क्वेश्चन है, पीतल के बर्तनों को कलाई करते समय गर्म बर्तन की सफाई के लिए प्रयोग की जाने वाले अमोनियम क्लोराइड चूर्ण से निकलने वाला धुआं है। तो यह अमोनिया और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का। इसका व्याख्या देखते हैं। पीतल के बर्तनों को कलाई करते समय गर्म बर्तन की सफाई के लिए प्रयोग की जाने वाले अमोनियम क्लोराइड चूर्ण से निकलने वाला धुआं मुक्त अमोनियम हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच टू एस ओ फोर होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, जस्ता का एक आयतन भाग घनत्व इकहत्तर सौ किलोग्राम मीटर क्यूब का दो आयतन भाग तांबा घनत्व नवासी सौ किलोग्राम मीटर क्यूब से मिलाने पर पीतल बनता है। तो पीतल का घनत्व क्या है? तो हम लोग व्याख्या देखते हैं। एक आयतन भाग जस्ते का भार इकहत्तर सौ kilogram metre cube into one is equal to इकहत्तर सौ किलोग्राम हुआ। दो आयतन भाग तांबे का भार नवासी सौ kilogram by metre cube into two is equal to one seven eight zero zero kilogram हुआ। दोनों को ऐड करने पर दो two forty nine zero zero kilogram हुआ। तो पीतल का घनत्व हम तो पीतल का घनत्व हम लोग देखते हैं two forty nine by two forty nine double zero by तीन is equal to kilogram by metre cube is equal to तिरासी सौ किलोग्राम मीटर क्यूब हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से विटामिन से खून जमने की आवश्यकता होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, विटामिन के अति लघु मात्रा आवश्यक होता है। संश्लेषण शरीर में होता है, यह रुधिर के स्कंदन थक्का जमने के लिए होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अल्कोहलिक खमीरण का आखिरी उत्पाद क्या है? तो ये इथाइल अल्कोहल। इथाइल अल्कोहल खमीरण का अंतिम उत्पाद ethyl alcohol C two H five O H होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन है? तो इंसुलिन होता है। इंसुलिन एक हार्मोन है जो लैंगरहैंस द्वीप के बीटा कोशिकाओं द्वारा स्रावित होता है। इसके अल्प स्रवण से मधुमेह का अतिस्रवण हाइपोग्लाइसीमिया नामक रोग होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड कांच की बोतल में नहीं रखा जाता क्योंकि अभिक्रिया करता है तो कांच की सिलिकॉन डाइऑक्साइड से करता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड कांच की सिलिकॉन डाइऑक्साइड SiO2 से अभिक्रिया करता है, इसलिए इसे कांच की बोतल में नहीं रखा जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, वायु में थोड़ी देर रखने पर किसी धातु के ऊपर हरे रंग का बेसिक कार्बोनेट का परत जम जाती है तो धातु को तांबा वह धातु तांबा है। इसकी व्याख्या देखिए, वायु में थोड़ी देर रखने पर तांबे के ऊपर हरे रंग की बेसिक कार्बोनेट की परत जम जाती है। Two C U plus H two O plus C C O two plus two oxygen equal to C U C O three into C U O H का होल ट्वाइस बेसिक कार्बोनेट होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली गैस का नाम एथिलीन होता है। एथिलीन कच्चे फलों को पकाने व उसके संरक्षण में विषैली मस्टर्ड गैस बनाने में, कृत्रिम रबर एवं पॉलीथीन बनाने में समांतर निषेचक रूप में प्रयोग की जाती है। यह प्लास्टिक बनाने में भी उपयोग की जाती है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं विस्फोटक नाइट्रोग्लिसरीन एक है तो ये है एस्टर। ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन एक रंगहीन तैलीय द्रव है, यह डायनामाइट बनाने में काम आता है, यह एक एस्टर है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं विकास का कारण है तो होगा पीढ़ी से पीढ़ी अनुकूलन के कारण। विकास का कारण क्रमबद्ध परिवर्तनों द्वारा पुरातन जीवों के नूतन जीवों, जातियों, वर्गों आदि के उत्पत्ति का प्रक्रम, जिसके फलस्वरूप सरल जीवों का जटिलीकरण, जटिलतर जीव पैदा होते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं जस्ता से एक बर्तन पर विद्युत लेपन की विधि में हो जाएगा बर्तन को ऋण ध्रुव और शुद्ध जस्ता को धन ध्रुव पर बनाया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं वायु में कौन सा नोबल गैस नहीं होता है तो हो जाएगा रेडॉन नहीं होता है। इसका व्याख्या देखिए, वायु में मुख्यतः नाइट्रोजन अठहत्तर दशमलव एक प्रतिशत, ऑक्सीजन बीस दशमलव उनतीस प्रतिशत, कार्बन डाइऑक्साइड जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत, जल वाष्प जीरो दशमलव फोर प्रतिशत, noble gas zero point nine five प्रतिशत और धूल कण होती है। नोबल गैस में argon, neon, krypton, xenon, helium आदि होते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्लोरोफिल में कौन सा धातु आयन पाया जाता है तो मैग्नीशियम पाया जाता है। क्लोरोफिल पौधे की हर की हरी पत्तियां पाया जाता है जिसमें मैग्नीशियम धातु का आयन पाया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा मनुष्य अवशोषी अंग नहीं है तो इसका आंसर होगा सामने वाले चपटे दांत। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं शुष्क बर्फ क्या होती है तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होती है। नेक्स्ट है शर्करों में सबसे मीठी होती है सुक्रोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप एक लिफ्ट में खड़े हैं, लिफ्ट का फर्श आप पर आपके भार का द्वारा लग रहा बल तो ये होगा लिफ्ट के नाइन दशमलव आठ मीटर सेकेंड के त्वरण से नीचे आते समय शून्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आमतौर पर सुरक्षा फ्यूज लगाने के लिए प्रयोग वाली तार किस पदार्थ की बनी होती है तो ये हो जाएगा टीन और शीशे की एक मिश्र धातु से बनी होती है। इसकी व्याख्या देखिए, सामान्यतः सुरक्षा फ्यूज विद्युत फ्यूज लगाने के लिए तांबा, टीन, शीशे का मिश्र धातु से बना तार लगाया जाता है क्योंकि इसका गलनांक निम्न होता है। यह विद्युत परिपथ में लगे उपकरणों को सुरक्षा प्रदान करता है।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, जब एक पत्थर को चाँद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो इसका भार बदल जाएगा, परंतु द्रव्यमान नहीं बदलेगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सैंतालीसवीं बीपीएससी के सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग किया जाता है? तो यूरेनियम का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेहूँ के खेती के लिए कौन सा उर्वरक अधिक मात्रा में प्रयोग करेंगे? तो नाइट्रोजन। गेहूँ की उत्पाद खेती के लिए नाइट्रोजन उर्वरक का उपयोग होता है। यह वनस्पति वृद्धि में सहायक होता है और हरे रंग को बढ़ाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, चूहा मारने का जहर किस रासायनिक पदार्थ बनाता है? तो पोटेशियम साइनाइड बनाता है। चूहे मारने के लिए रेडोनो रेट्रोसाइट नामक रासायनिक पदार्थ का उपयोग किया जाता है, जिसका निर्माण पोटेशियम साइनाइड से होता है। नेक्स्ट है, पीतल में कौन कौन सी धातुएँ होती है? तो तांबा और जस्ता। पीतल में जस्ता सत्तर प्रतिशत और तांबा तीस प्रतिशत धातुएँ होती हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, एस्पिरिन कहाँ से मिलती है? तो यह हो जाएगा एक पेड़ से। एस्पिरिन के लैक्टेज से प्राप्त होता है। इसके कैल्शियम या सोडियम लवण ज़्यादा घुलनशील और कम हानिकारक होते हैं। यह ज्वर ज्वर होने पर ही दी जाती है। यह वेदना निवारक का भी काम करती है। नेक्स्ट देखते हैं, मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तो लोहा होती है। नेक्स्ट है, हाइड्रोजन को जलाने से क्या बनेगा? तो ये होगा पानी बनता है। नेक्स्ट है, चुंबकीय सुई किस तरफ़ संकेत करती है? तो ये उत्तर की तरफ़ करती है। नेक्स्ट है, महासागर में ऊँची जल तरंगें कैसे उत्पन्न होती है? तो ये होगा चंद्रमा से उत्पन्न होती है। इसकी व्याख्या देखिए, महासागर में बृहद ज्वार भाटा पूर्णिमा के दिन आता है, जबकि सप्तमी और अष्टमी को लघु ज्वार भाटा आता है। चूँकि चंद्रमा पृथ्वी के ज़्यादा निकट, ज़्यादा नज़दीक है, अतः पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल को ज़्यादा प्रभावित करता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अम्ल वर्षा होती है तो कारखानों से होती है। इसका मुख्य कारण है नाइट्रस ऑक्साइड जो कारखानों से धुएँ से निकलती है। यह नमी के साथ मिलकर नाइट्रिक अम्ल बनाता है, जो वर्षा के बूंदों के साथ पृथ्वी पर गिरता है। इससे इमारतों को भारी क्षति होती है। नेक्स्ट देखते हैं, सोने को घोला जाता है तो इसका आंसर होगा तीन भाग हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा एक भाग नाइट्रिक एसिड के मिश्रण में। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, श्वेत प्रकाश को नली को नली में कैसे पैदा करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा तंतु को गर्म करके। इसका व्याख्या देखिए, नलिका में भरी आर्गन गैस तथा पारे में वाष्प में विद्युत विसर्जन प्रारंभ करने के लिए यह आवश्यक है कि दोनों तंतु काफ़ी गर्म हो चुके हो। तंतु गर्म हो जाने पर श्वेत प्रकाश उत्पन्न हो जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, कमरे को ठंडा किया जाता है तो संपीड़ित गैस को छोड़ने से। कमरे के संपीड़ित गैस छोड़ने से ठंडा किया जाता है। एयर कूलर की संपीड़ित गैस ही प्रयुक्त होता है, जिससे कमरे और अन्य स्थान को ठंडा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश के सात रंग होते हैं, रंगों को अलग अलग करने का क्या तरीका है? तो एक प्रिज्म के रंगों को अलग अलग किया जाता है।
इसका व्याख्या देखें, जब सूर्य का प्रकाश प्रिज्म से गुजरता है तो अलग अलग तरंग दैर्ध्य के कारण सात रंगों में बट जाता है। इस कार इन सात रंगों का क्रम इस प्रकार होता है, बैनी आ पीनाला यानी विबजियोर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, सूर्य ग्रहण तब होता है जब चंद्रमा बीच में हो। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, लोलक की कालावधि होती है लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। आवर्तकाल T equal to two pi by one under root one by G, L equal to लोलक की लंबाई। नेक्स्ट है, तालाब तैरने के तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा जल जाती है, तो ये हो जाएगा क्लोरीन के कारण जल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब वैद्युत ऊर्जा गति में परिवर्तित होती है तब, तो इसका आंसर होगा कोई ऊष्मा की हानि नहीं होती है। नेक्स्ट देखते हैं, शक्कर का किण्वन क्या बनाती है, तो ये होगा इथाइल अल्कोहल बनाता है। अब हम लोग देखते हैं अड़तालीसवीं बीपीएससी में आए हुए क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, रडार का आविष्कार कौन था, आविष्कारक कौन था? तो इसमें इसका आंसर नहीं दिया हुआ है, तो इसका हम लोग एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Radar radio detection and ranging का आविष्कार अमेरिका के ए एल टेला व थिया सी यंग है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो होगा विटामिन ट्वेल्व में होता, बी ट्वेल्व में होता है, जिसका नाम है साइनोकोबालामिन, जो इसमें कोबाल्ट पाया जाता है। विटामिन बी सिक्स पैराडॉक्सिन है, इसकी कमी से त्वचा रोग होता है। विटामिन बी वन थायमीन है, इसकी कमी से बेरी बेरी रोग होता है। विटामिन बी टू राइबोफ्लेविन है, इसकी कमी से वृद्धि रुकना, जीभ पर छाले पड़ने जैसा रोग होता है। नेक्स्ट देखते हैं, मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो यकृत होता है। मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन से सामान्यतः यकृत अंग प्रभावित होता है। अब हम लोग देखते हैं तिरपनवीं से पचपनवीं बीपीएससी के समान विज्ञान के क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, सौर विकिरण निम्न में से किस पारस में दिखता है? तो इसका आंसर होगा 400 से 700 नैनोमीटर तक। सौर विकिरण के प्रभाव से नाभिकीय गैसों का वाष्पीकरण हो जाता है। खनिज क्या है? तो अकार्बनिक ठोस है। प्रकृति में पाया जाने वाला पदार्थ जिसमें मुख्यतः एक रासायनिक अवयव तत्व या यौगिक उपस्थित रहता है, खनिज कहलाता है। उल्लेखनीय है कि सभी सभी अयस्क खनिज होते हैं, लेकिन सभी खनिज अयस्क नहीं होते। खनिज मुख्यतः अकार्बनिक ठोस होते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि प्रकार का परमाणु निम्न में से किसमें मिलता है? तो होगा प्राकृतिक तत्व में मिलता है। नेक्स्ट है, खाने का नमक NaCl किससे बनता है? तो ये होगा मजबूत अम्ल और मजबूत क्षार से, जिसे नमक कहा जाता है। समुद्री जल के वाष्पीकरण प्रक्रिया में नमक का उत्पादन होता है। समुद्री जल में कुल घुलनशील ठोस का पचहत्तर प्रतिशत सोडियम क्लोराइड होता है।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं को क्या कहते हैं? तो हेलोफाइट कहते हैं। जीरोफाइट मरुस्थल क्षेत्रों में उगने वाले पौधे हैं। हेलोफाइट नमक युक्त मिट्टी में उगने वाले पौधे हैं। जल में उगने वाले पौधे जलोद्भिद कहलाते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पर्यावरण किससे बनता है? तो ये होगा इन सभी से, यानी जीव के घटकों से, भू आकृतिक घटकों से, अजैव घटकों से। नेक्स्ट है संवहनी वेसिकुलर पौधे में पानी के ऊपर किसके, किससे जाता है? तो ये हो जाएगा जाइलम टिश्यू से। इसका एक्सप्लेनेशन देखिए, संवहनी पौधे में पानी जाइलम ऊतक की सहायता से ऊपर चढ़ता है। यह एक जटिल ऊतक है तो जड़, तना और पत्ती में स्थित संवहन पुलों में मौजूद रहती है। यह जल संवहन ऊतक भी कहलाता है। इसका कार्य जड़ों द्वारा अवशोषित जल और खनिज लवणों को पौधे के विभिन्न भागों में पहुंचाना है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पौधे का कौन सा भाग फूल बनने का उद्दीपन ग्रहण करता है? तो पर्ण करता है। पौधे के पुष्प बनने का उद्दीपन प्रकाशग्राही वर्णक फाइटोक्रोम के द्वारा ग्रहण किया जाता है और यह पर्ण में पाया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सहज प्रणाली का परि, परिवर्धन निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ये होगा प्रणाली का स्वपोषी क्रिया। नेक्स्ट है जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन करता है? तो अनुवांशिकता और विचरण का करता है। नेक्स्ट है मेंडल की अनुवांशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? तो लैंगिक जनन पर आधारित है। क्रमशः इसे एक संक्रिय और द्विसंक्रिय क्रॉस कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं भ्रूण किसमें मिलते हैं? तो बीज में मिलते हैं। युग्मज का बनना और परिवर्धन दोनों क्रिया बीजांड में होती है, इस तरह भ्रूण बीज में बनता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं प्रकाश संश्लेषण होता है तो ये क्लोरोप्लास्ट में होता है। इसकी व्याख्या देखें, पौधे में जल, प्रकाश, पर्णहरित तथा कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट के निर्माण की प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पौधे के हरे भाग में पाए जाने वाले क्लोरोप्लास्ट में संपन्न होती है। नेक्स्ट देखते हैं लैंगिक जनन से अनुवांशिक विचरण कैसे होता है? तो उपरोक्त सभी जीन के सम्मिश्रण से, क्रोमोसोम के बदलाव से, जीन के मिश्रण शफलिंग से, उपरोक्त सभी से होता है। नेक्स्ट देखते हैं Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा स्थापित भारत द्वारा कार्यक्रम आह्वान किसके प्रतिरोध के लिए कार्यरत है? तो इसका हो जाएगा एच I V AIDS के द्वारा। नेक्स्ट है टू जी स्पेक्ट्रम में जी शब्द किसके लिए प्रयुक्त है? तो ये जनरेशन के लिए है। अब हम लोग देखते हैं छप्पन से उनसठवीं बीपीएससी के सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है कॉस्मिक किरण होते हैं, आवेशित कण होते हैं। अब कॉस्मिक विकिरण में मुख्यतः धन आवेशित प्रोटॉन प्रोटॉन होते हैं, अल्प मात्रा में इलेक्ट्रॉन, पॉजिट्रॉन, न्यूट्रॉन और गामा रे फोटॉन होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है? तो होगा सोडियम है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1945 में नागासाकी जापान पर गिराए गए बमों में कौन सा विस्फोटक प्रयुक्त किया गया था? तो प्लूटोनियम होगा। वर्ष 1945 में नागासाकी पर गिराए गए परमाणु बम में प्लूटोनियम दो का विस्फोटक के रूप में उपयोग किया गया था, जबकि हिरोशिमा पर गिराए गए नाभिकीय बम में यूरेनियम 235 का प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सभी कार्बनिक यौगिकों में मिलता है? तो यह कार्बन में होगा। नेक्स्ट देखते हैं, सिगरेट लाइटर में निम्नलिखित में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो ब्यूटेन होती है। सिगरेट लाइटर ब्यूटेन गैस जो तरल एवं ज्वलनशील होती है, प्रयोग की जाती है। नेक्स्ट देखते हैं, लौंग पौधे के निम्नलिखित में से किस भाग से प्राप्त होते हैं? तो सूक्ष्म पुष्प कली से। नेक्स्ट है, पादप कली है तो ये एक भ्रूणीय टहनी है। नेक्स्ट, डीएनए को किसके अंतःप्रांत में बनाया जाता है? तो होगा आर्थर कॉर्नबर्ग। ये आर्थर कॉर्नबर्ग संबंधित डीएनए से तथा रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की थी। नेक्स्ट है, तीव्रता एवं प्रयुक्तता के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा कर्क रोग कैंसर उत्पन्न करता है और इसका उपचार करता है? तो इसका आंसर हम लोग देखेंगे तो होगा तंबाकू। तंबाकू में निकोटीन पदार्थ होता है जो कैंसर जैसी जानलेवा बीमारियों के लिए उत्तरदायी माना जाता है। तंबाकू से मोज़ेक रोग भी होता है। नेक्स्ट है, एक स्वस्थ वयस्क मनुष्य में रक्त का कुल परिमाप होता है तो पाँच से छः लीटर होता है। रक्त की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है। नेक्स्ट है, टाइफाइड तथा कॉलरा विशिष्ट उदाहरण है संक्रामक रोगों के। टाइफाइड और कॉलरा संक्रामक रोगों के विशिष्ट उदाहरण है। टाइफाइड का बैक्टीरिया सैल्मोनेला एवं कॉलरा के जीवाणु विब्रियो कॉलरी होता है। यह बैक्टीरिया प्रदूषित जल द्वारा व्यक्ति के अंदर पहुँचते हैं। नेक्स्ट है, यकृत और मांसपेशी में ऊर्जा ऊर्जा जमा होती है तो होगा ग्लाइकोजन के रूप में। इसके व्याख्या देखें, ग्लाइकोजन के रूप में यकृत और मांसपेशियों में ऊर्जा एकत्रित होती है। ग्लाइकोजन वस्तुतः ग्लूकोज का एक मेटाबोलाइज्ड स्टोरेज के रूप में है। जब ऊर्जा के रूप, ऊर्जा की जरूरत होती है तो ग्लाइकोजन टूटकर ग्लूकोज के रूप में बदल जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, जीवाणु की खोज किसने की थी? तो लीवेनहुक ने की थी। वान लीवेनहुक ने जीवाणु प्रोटोजोआ की खोज की थी, जबकि फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। नेक्स्ट देखते हैं, जीवों की अत्यधिक विविधता का कारण है अनुकूलन। अनुकूलन होने से जीवों में सर्वाधिक विविधता पाई जाती है तथा सहभागिता से दो पादप एक दूसरे से चूषकांगों द्वारा पोषण प्राप्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीट संवर्धन क्या है? तो ये होगा कीटों की वृद्धि करने वाले विज्ञान है। नेक्स्ट है, सबसे छोटा जीव जो स्वयं विकास एवं प्रजनन करने में समर्थ है तो यह माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओकोजीन संबंधित है तो ये संबंधित है कैंसर से। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम मानव का हृदय प्रत्यारोपण हुआ था तो दक्षिण अफ्रीका में हुआ था। प्रथम मानव हृदय प्रत्यारोपण क्रिस बर्नार्ड द्वारा 3 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ को दक्षिण अफ्रीका में किया गया था। वृक्क से प्रति मिनट औसत रक्त प्रवाह होता है तो ये होता है 1200 सीसी घन सीसी घन सेंटीमीटर रक्त प्रवाह होता है।
नेक्स्ट हम लोग अब देखते हैं साठ से बासठवीं बीपीएससी के समान विज्ञान के क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस युग में सुमेलित नहीं है? तो होगा इनमें से कोई सही या एक से अधिक, ये इसका आंसर ई होगा। आइए इसकी व्याख्या को हम लोग देखते हैं। विटामिन बी वन या थायमिन, यह जल में घुलनशील है, इसकी कमी से बेरी बेरी रोग होता है और यह संतरा, अनाज के छिलके, मांस, मेवा और अंडे इत्यादि में मिलता है। नेक्स्ट है विटामिन डी कैल्सीफेरोल, यह वसा में घुलनशील है, इसकी कमी से रिकेट्स सूखा होता है, सूखा रोग होता है। इसे धूप का विटामिन कहते हैं। यह मक्खन, कोड, यकृत तेल, अंडे की जर्दी और मछली के तेल में पर्याप्त मात्रा में मिलता है। नेक्स्ट है विटामिन ई टोकोफेरॉल, यह भी वसा में घुलनशील होता है, इसकी कमी से बाध्यता रोग स्त्री और पुरुष दोनों में उत्पन्न होता है। इसे बांझपन रोधी विटामिन भी कहते हैं। यह तेल गेहूं अंकुर तेल, सोयाबीन, अंडों की जर्दी से मिलता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं विटामिन के नेप्थोक्विनोन, यह वसा में घुलनशील के कारण हीमोफीलिया रोग, इसे रक्तस्राव रोधी पदार्थ भी कहते हैं। हरी पत्तियां, अल्फा अल्फाफा, टमाटर, अंडे की जर्दी तथा पनीर पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं टेफ्लॉन निम्नलिखित में से किस एक कलन का बहुलक है? तो होगा टेट्राफ्लोरोएथिलीन। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। टेफ्लॉन टेट्राफ्लोरोएथिलीन का उच्च बहुलक है। यह रासायनिक रूप से निष्क्रिय व ऊष्मा प्रतिरोधी बहुलक है। इसका प्रयोग सांद्र अम्लों व दाहक द्रव भरने के पात्र बनाने तथा ऊष्मा व रासायनिक पदार्थों में अप्रवाहशील वस्तुएं बनाने से होता है। इस गुण के कारण इसे खाना बनाने के बर्तन बनाए जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं जीव कोशिकाओं में अनुवांशिक लक्षणों के नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी है? तो डीएनए उत्तरदायी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विटामिन को ऑक्सी ऑक्सीफेलोफिलोल कहते हैं? तो इसका हम लोग देखते हैं एक्सप्लेनेशन। डी टू का होगा ऑक्सीफेरोल, डी थ्री का होगा कैल्सीफेरॉल, बी बी ट्वेल्व का हो जाएगा साइनोकोबालामिन, बी सिक्स का हो जाएगा पायरोडॉक्सिन। नेक्स्ट देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसका आंसर होगा बी टोकोफेरॉल बेरी बेरी सुमेलित नहीं है। इसका हम लोग एक्सप्लेनेशन देखते हैं। रेटिनॉल विटामिन ए जेरोफ्थैल्मिया होता है, thiamine B one beri beri से, टोकोफेरॉल विटामिन ई बंध्यता से, साइनोकोबालामिन विटामिन बी ट्वेल्व रक्त क्षीणता, अर्गोकैल्सीफेरॉल विटामिन डी टू रिकेट से होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं बैकेलाइट निम्नलिखित में से संघनन से बनता है, तो ये होगा फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड।
इसका एक्सप्लेनेशन देखिए, बैकलाइट एक प्रारंभिक प्लास्टिक है, यह एक थायमिन फिनॉल फॉर्मल्डिहाइड है जो फॉर्मल्डिहाइड के साथ फिनॉल के संघनन प्रतिक्रिया से बनता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन प्रतिजैविक औषधि है? तो हो जाएगा कैलोरी रेफिनॉल। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सुमेलित करना है, तो इसका आंसर होगा डी, यानी कि इस स्मार्टेम एस्पार्टेम इसका आंसर हो जाएगा कृत्रिम मधुरक। फ्रेयान का हो जाएगा हो जाएगा संश्लेषित रबर, नियोप्रीन हो जाएगा प्रतिहेमेट्रिन, वेनाड्रिल हो जाएगा प्रतिशत के रूप में। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इंसुलिन है, तो इंसुलिन है ये प्रोटीन है, वसा लिपिड है, विटामिन वृद्धि तत्व है, कार्बोहाइड्रेट जल योजित कार्बन यौगिक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं घरेलू ईंधन के रूप में प्रयुक्त एलपीजी में मुख्यतः होती है तो ब्यूटेन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साबुन ग्रीज को हटाता है तो पायसीकरण के द्वारा। इसका आंसर हो जाएगा H two S O four. इसका एक्सप्लेनेशन देखिए, प्राकृतिक एवं मानव निर्मित स्रोतों के वातावरण सल्फर और नाइट्रोजन को ऑक्सीजन ऑक्साइड द्वारा प्राप्त करता है। इसमें कुछ ऑक्साइड धरातल पर वापस सूक्ष्म निक्षेप के रूप में जमा हो जाते हैं। वर्षा जो सल्फेट, नाइट्रेट, अमोनियम एवं हाइड्रोजन आयन को शामिल किए होती है, धरातल पर अम्ल वर्षा के रूप में गिरती है। इसमें हाइड्रोजन और सल्फर ऑक्साइड की मात्रा होती है। नेक्स्ट देखते हैं गॉड पार्टिकल है तो जगह हिग्स बेसॉन। इसका एक्सप्लेनेशन देखिए, गॉड पार्टिकल का संबंध हिग्स बेसॉन से है। यहाँ उल्लेखनीय है कि भारतीय वैज्ञानिक सत्येंद्र नाथ बोस के बेसॉन थ्योरी पर आधारित उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में ब्रिटिश वैज्ञानिक हिग्स ने कॉस्मोलॉजी समझने हेतु गॉड पार्टिकल की परमाणविक अवधारणा को पेश किया था। इन दोनों वैज्ञानिकों के अहम योगदान को देखते हुए सर्न के वैज्ञानिक बिग बैंग थ्योरी को हिग्स बेसॉन नाम दिया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं रक्त कैंसर ल्यूकेमिया को रोकथाम के प्रयोग में किए जाने वाला रेडियो समस्थानिक है तो ये है कोबाल्ट सिक्सटी। अब हम लोग देखते हैं कोबाल्ट सिक्सटी रक्त कैंसर ल्यूकेमिया रोग की रोकथाम करता है। आयोडीन 131 थायराइड ग्रंथि की, फास्फोरस 32 कैंसर की, सोडियम 24 शरीर में रोगों की जानकारी के लिए। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं आयोडीकृत लवण में रहता है तो पोटेशियम आयोडीन रहता है। अब हम लोग तिरसठवीं बीपीएससी के समान विज्ञान के क्वेश्चन को देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, घड़ी में प्रयोग होने वाला क्वार्ट्ज क्रिस्टल होते हैं तो ये सिलिकॉन डाइऑक्साइड के होते हैं। घड़ी में प्रयोग होने वाले क्वार्ट्ज क्रिस्टल रासायनिक के रूप में सिलिकॉन डाइऑक्साइड के यौगिक होते हैं। यह क्रिस्टल बहुत ही सटीक आवृत्ति के साथ एक सिग्नल बनाता है ताकि क्वार्ट्ज घड़ियां कम से कम यांत्रिक घड़ियों की तुलना में सटीक परिणाम दे सके, जबकि सोडियम सिलिकेट का निर्माण रेत तथा सोडियम कार्बोनेट से होता है। इसका औद्योगिक नाम वाटर ग्लास है। जर्मेनियम ऑक्साइड एक अकार्बनिक यौगिक है जिसका प्रयोग ऑप्टिकल फाइबर एवं ऑप्टिकल वेवगाइड, लग्जरी गाड़ियों, थर्मोग्रामिन कैमरों में किया जाता है।
टाइटेनियम डाइऑक्साइड एक अकार्बनिक यौगिक है। इसका प्रयोग खाद्य उत्पादों, टूथपेस्ट, पेंट, प्लास्टिक, कागज़ आदि सफ़ेद रंग के वर्णक के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, ब्रोमीन होती है तो ये होगा लाल द्रव होती है। इसका एक्सप्लेनेशन देखिए, ब्रोमीन गहरा लाल रंग के तीक्ष्ण गंध का द्रव है। ब्रोमीन एकमात्र अधातु है जो द्रव अवस्था में रहता है। यह तीव्र ऑक्सीकारक पदार्थ है और अनेक पदार्थों और यौगिकों के साथ क्रिया करता है। ब्रोमीन का उपयोग कीटनाशकों के रूप में, औषधि के रूप में, फोटोग्राफी के में किया जाता है। ब्रोमीन विषैला पदार्थ है। इसका वाष्प आँख, नाक और गले को हानि पहुंचाता है। नेक्स्ट है, वेल्डिंग के प्रयोग में होने वाली गैस, यह होगा ऑक्सीजन और एसिटिलीन। इसका हम लोग आंसर देखें, व्याख्या देखें। दो धातुओं को अत्यधिक तापमान पर गर्म करने, तीसरी धातु को जोड़ने की प्रक्रिया वेल्डिंग कहते हैं। इसमें सामान्यतः ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस का प्रयोग होता है। कुछ अन्य स्तर पर कोल गैस अथवा हाइड्रोजन गैस का भी प्रयोग किया जाता है। वेल्डिंग में ऊष्मा के साथ साथ कभी कभी दाब का भी प्रयोग किया जाता है। निजी तौर पर ऑक्सी एसिटिलीन का निर्माण कैल्शियम कार्बाइड तथा पानी के मिश्रण से तैयार किया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं गैल्वनाइजेशन लोहे की पाइप पर परत होती है, जस्ते की होती है। इसका हम लोग व्याख्या देखिए, स्टील या लोहे के पर जस्ते की परत चढ़ाने की क्रिया गैल्वनाइजेशन कहलाता है। यह लोहे पर लगने वाले जंग से सुरक्षा प्रदान करता है। जस्ते का प्रयोग बैटरियाँ बनाने में, तांबे के साथ कांसा बनाने में आदि में होता है, जबकि रासायनिक जगत में पारा एकमात्र ऐसा धातु है जो साधारण ताप पर और दाब पर द्रव अवस्था में रहता है। इसका उपयोग थर्मामीटर, बैरोमीटर, मोनोमीटर औषधि के रूप में किया जाता है। लेड या सीसा का प्रयोग इमारतें बनाने, बंदूक की गोलियाँ और वजन बनाने वाले उपकरण बनाने में होता है। क्रोमियम का उपयोग स्टेनलेस स्टील में बनाने में होता है। अल्प मात्रा में यह स्वस्थ शरीर के लिए आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, दृश्य स्पेक्ट्रम का तरंग दैर्ध्य की सीमा है तो हो जाएगा उनचालीस सौ से छिहत्तर सौ, इसका आंसर बी हो जाएगा। दृश्य वर्णक्रम स्पेक्ट्रम विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का एक भाग है। इस श्रेणी का विद्युत चुंबकीय तरंग को प्रकाश कहते हैं। स्पेक्ट्रम की तरंग दैर्ध्य सीमा उनचालीस सौ छिहत्तर सौ एंगस्ट्रम है। दृश्य स्पेक्ट्रम बैगनी आप नाला है तो इसका बैगनी का तीन दशमलव नौ into ten to power minus seven metre और लाल का seven point six into ten to power minus seven metre. यह न्यूनतम अपवर्तन है, सर्वाधिक अपवर्तन बैगनी का है। अल्ट्रावायलेट किरण दृश्य वर्णक्रम इंफ्रा किरण और उपयोग में सेंसर में किया जाता है। इसका उपयोग जीवाणुओं को नष्ट करने में किया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कपड़ा साफ करने में प्रयोग करने वाले डिटर्जेंट ये होते हैं ये सल्फोनेट होते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं वह तत्व जो मानव पसीने के माध्यम से उत्सर्जित होता है तो इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देखते हैं। त्वचा में पाई जाने वाली तैलीय ग्रंथियां एक सफ़ेद ग्रंथियां क्रमशः सीबम और पसीने के स्रवण करती है। सफ़ेद ग्रंथियां छिद्र द्वारा बाहर खुलती है। इसके कुंडलीय भाग में पसीना स्रावित होता है। यह शरीर के जल तथा लवण का संतुलन बनाने के सहायता करता है। मनुष्य के शरीर पर 20 लाख से 40 लाख तक पसीने की ग्रंथियां होती है। पसीने में निन्यानवे प्रतिशत पानी और थोड़ी मात्रा में नमक, प्रोटीन और यूरिया होते हैं। पसीना गंध रहित पानी होता है। नेक्स्ट देखते हैं, नीला थोथा रासायनिक रूप से है तो ये कॉपर सल्फेट होता है। इसका formula C U S O four होता है, इसे क्यूप्रिक सल्फेट कहते हैं। यह क्यूप्रिक सल्फेट कई यौगिकों के रूप में पाया जाता है, जिसमें क्रिस्टलाइन जल की मात्रा अलग होती है। कॉपर सल्फेट का उपयोग औषधि के रूप में होता है। सोडियम सल्फेट का उपयोग मुख्य रूप से डिटर्जेंट के निर्माण, पेपर पर पल्पिंग के क्राफ्ट प्रक्रिया में किया जाता है। आयरन सल्फेट या फेरस सल्फेट का उपयोग कपड़ा उद्योग में ड्राई फिक्सन के रूप में चमड़े को काला करने, स्याही की बनाने, खाद्य पदार्थों के संरक्षण और लौह की कमी से होने वाली एनीमिया को रोकने में किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, एक परमाणु के केंद्र का धनावेशित हिस्सा कहलाता है तो ये न्यूक्लियस कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ठोस के सीधे गैस में परिवर्तन को कहते हैं, उत्पातन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव तंत्र में इंसुलिन का किसका चयापचय मेटाबॉलिज्म नियंत्रित करता है तो कार्बोहाइड्रेट का करता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से एंटीबायोटिक है तो ये है, इसका ऑप्शन ई होगा। इसका व्याख्या देखें, प्रतिजैविक या एंटीबायोटिक एक पदार्थ या यौगिक है जो जीवाणुओं को मारने या उसके विकास को रोकने का कार्य करते हैं। एंटीबायोटिक दवाओं का उपयोग कवक और प्रोटोजोआ सहित सूक्ष्मदर्शी द्वारा देखे जाने वाले जीवाणुओं के कारण संक्रमण के इलाज के लिए होता है। एंटीबायोटिक शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम उन्नीस सौ बयालीस में सेलमैन वाक्समैन द्वारा किया गया था। उदाहरण के लिए पेनिसिलिन, एस्पिरिन, पैरासीटामोल, सल्फाडायजीन, कॉम्बिफ्लाम, फ्लेक्सॉन आदि एंटीबायोटिक दवाएं हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट है तो चावल है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सबसे भारी धातु है तो पारा है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है तो लोहे और क्रोमियम की है। नेक्स्ट है, टूटी हुई हड्डियों की रक्षा के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का प्रयोग करते हैं। ये है, ये जिप्सम का होता है, जिप्सम का बना होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, यह हाइड्रोजन जिसमें कार्बन के दो परमाणु द्विबंध द्वारा जुड़े होते हैं तो कहलाता है एल्कीन कहलाता है।
इसका सूत्र होता है C N H two N N होता है। नेक्स्ट देखते हैं, सिरके का रासायनिक नाम होता है तो ये होता है एसिटिक अम्ल। नेक्स्ट है, कार के बैटरी में प्रयोग होने वाला अम्ल सल्फ्यूरिक अम्ल कहलाता है। नेक्स्ट देखते हैं, सोडा वाटर की बोतल खोलने पर निकलने वाला गैस है तो ये कार्बन डाइऑक्साइड है। अब हम लोग देखते हैं चौसठवीं बीपीएससी के समान विज्ञान के क्वेश्चन। तो पहला है, निम्न में से किसका पीएच मान सात होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ई। इसके व्याख्या को देखते हैं। पीएच का मान लघु गणक पैमाना लॉगरिथमिक स्केल है। इसका उपयोग जलीय विलयन की अम्लता और क्षारता निर्धारण करने के लिए किया जाता है। पीएच मान एक से चौदह के बीच होता है, जिसमें सात मध्य मान अथवा उदासीन बिंदु होता है। पीएच मान सात के नीचे होने पर विलयन अम्लीय होता है, सात से अधिक होने पर विलयन क्षारीय होता है। दिए गए विकल्पों में शुद्ध पानी तथा उदासीन विलयन दोनों का पीएच मान सात होता है। प्रश्नानुसार के ये एक से उत्तर एक से अधिक है तो ये उत्तर सही है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न तत्वों में से किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है? तो इसका आंसर होगा हाइड्रोजन नहीं होता है। इसका हम लोग एक्सप्लेनेशन देखते हैं। हाइड्रोजन समस्थानिक प्रोटियम में कोई न्यूट्रॉन नहीं होता। प्रोटियम को हाइड्रोजन वन भी कहा जाता है तथा हाइड्रोजन के सभी समस्थानिकों प्रोटियम, ड्यूटेरियम तथा ट्रिटियम के प्रोटियम सर्वाधिक मात्रा 99.98 प्रतिशत में पाया जाता है। उल्लेखनीय है कि कोई तत्व इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलकर बना होता है, परंतु प्रोटियम के केवल एक इलेक्ट्रॉन एक प्रोटॉन होता है। नेक्स्ट देखते हैं, एंगस्ट्रम इकाई है तो तरंग दैर्ध्य की इकाई है। एक angstrom ten to power minus ten metre तथा ज़ीरो पॉइंट वन नैनोमीटर के बराबर होता है। एंगस्ट्रम शब्द वैज्ञानिक एंडर्स जॉन एंगस्ट्रम के नाम पर रखा गया। नेक्स्ट है, आवृत्ति को मापा जाता है तो हर्ट्ज में मापा जाता है। नेक्स्ट है, डीएनए की खोज किसने की थी? तो इसका आंसर होगा ई। इसका हम लोग एक्सप्लेनेशन देखते हैं। डीएनए कोशिका नाभिक में पाया जाने वाला अनुवांशिक पदार्थ है जो गुणसूत्र के रूप में व्यवस्थित होकर माता पिता के शारीरिक गुणों को संतान में स्थानांतरित करता है। डीएनए की खोज फ्रेडरिक मिश्चर वर्ष अठारह सौ उनहत्तर में की थी। जेम्स वाटसन और फ्रांसिस क्रिक ने उन्नीस सौ तिरपन में डीएनए की संरचना संबंधित डीएनए अणु का द्विकुंडलीय प्रतिरूप डबल हेलिक्स मॉडल प्रस्तुत किया था, जिसके बाद उन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया। नेक्स्ट है, ट्राइग्लिसराइड क्या है? तो ये हो जाएगा वसा। मानव शरीर में वसा की संरचना ट्राइग्लिसराइड से निर्मित होती है। यह जीवों और वनस्पतियों की वसा का निर्मातक पदार्थ है। ट्राइग्लिसराइड एक ग्लिसरॉल तथा तीन वसीय अम्लों का एस्टर होता है। ट्राइग्लिसराइड रक्त में उपस्थित होता है। एडिपोज वसा और रक्त शर्करा के यकृत से रक्त में द्विदिशात्मक बायडायरेक्शनल स्थानांतरण सहायता करता है। नेक्स्ट देखते हैं, इलेक्ट्रो एक्सोफ्लोरोग्राम ईईजी निम्न में से किसकी निगरानी के लिए प्रयोग में होता है? तो मस्तिष्क के निगरानी के लिए होता है। नेक्स्ट है, शरीर का तापमान नियंत्रित करता है तो हाइपोथैलेमस करता है। अब सही कथन चुनना है तो ये बी, लाल प्रकाश का तरंग दैर्ध्य बैंगनी प्रकाश से ज़्यादा होता है। विग्जियोर के माध्यम से हम लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं 40 डिग्री सेंटीग्रेड 40 डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट स्केल में है तो इसका हो जाएगा 104 डिग्री फ़ारेनहाइट। इसका फार्मूला होगा T C by five equal to T F minus thirty two by nine. तो इसे T F equal to T C by five into nine plus thirty two या T F equal to forty minus forty by five into nine plus thirty two equal to one four एक सौ चार डिग्री फ़ारेनहाइट होगा। नेक्स्ट है विद्युत शक्ति का इकाई है तो ये वाट इसका आंसर होगा। विद्युत शक्ति की इकाई वाट होती है। विद्युत शक्ति वोल्टेज इंटू विद्युत धारा, किसी विद्युत धारा की इकाई एम्पियर में होती है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं विद्युत मोटर में विद्युत ऊर्जा की यांत्रिक ऊर्जा में बदल, बदला जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मानव शरीर में होता है लगभग सत्तर प्रतिशत पानी। जल की कमी से निर्जलीकरण की समस्या उत्पन्न होती है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं विद्युत धारा निम्न में से किस उपकरण में नापी जाती है? तो होगा एमीटर में मापी जाती है। नेक्स्ट है ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य घटक होता है तो इसका आंसर हो जाएगा ई। इसका हम लोग एक्सप्लेनेशन देखते हैं। ग्रीन हाउस गैस ऐसी गैस होती है जो वातावरण में फैलकर एक आवरण बना लेती है। यह आवरण सूर्य की लघु तरंगों और पृथ्वी पर आने देता है और परंतु पृथ्वी द्वारा परिवर्तित दीर्घ तरंगों को वापस अंतरिक्ष में नहीं जाने देता। ग्रीन हाउस गैसों में जल वाष्प, carbon dioxide, methane, nitrogen oxide, ozone, chlorofluorocarbon तथा हाइड्रोफ्लोरोकार्बन प्रमुख है। Green house gas green house प्रभाव उत्पन्न करती है, जिससे पृथ्वी के औसत तापमान में वृद्धि होती है, जिसे ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं आईसीटी नोबेल प्राइज किस कार्य पर मिला है, तो इसका हो जाएगा जल प्रकाश विद्युत प्रभाव के कारण। वर्ष 1921 में भौतिकी का नोबेल पुरस्कार अल्बर्ट आइंस्टाइन को प्रदान किया गया था। आइंस्टाइन को यह अवार्ड प्रकाश विद्युत प्रभाव के सिद्धांत की खोज के लिए दिया गया था। आइंस्टीन ने अपनी सापेक्षता का सिद्धांत तथा द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण E equal to M C square के लिए जाने जाते हैं। आइंस्टाइन ने 50 से अधिक शोध और विज्ञान के संबंधित पुस्तकें भी लिखी। उन्नीस सौ निन्यानवे में टाइम्स पत्रिका में इसे शताब्दी पुरुष घोषित किया गया। एक सर्वेक्षण के अनुसार ये सर्वकालिक महानतम वैज्ञानिक माने गए हैं। नेक्स्ट देखते हैं, कोशिका शक्ति का स्रोत होता है माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। नेक्स्ट है, एड्स निम्न कारणों में से किसके द्वारा होता है? तो ये विषाणु के द्वारा होता है। नेक्स्ट है, आर्द्रता किस उपकरण से नापी जाती है? तो हो जाएगा हाइग्रोमीटर से नापी जाती है। दाब की इकाई क्या है? तो न्यूटन प्रति वर्ग मीटर है।
अब हम लोग देखते हैं सामान्य विज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चन। दाब का मात्रक है तो इसका ऑप्शन आयोग के द्वारा ई दिया गया। इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देखते हैं। दाब किसी सतह के लंबवत लगने पर एक बल के बराबर होता है जो सतह के एकांक क्षेत्रफल पर कार्यरत हो, अर्थात सतह पर लगने वाला दाब उस सतह पर लगाए गए बल तथा सतह के क्षेत्रफल के अनुपात के बराबर होता है। यह अदिश राशि है, इसे पी से व्यक्त करते हैं। P equal to force by area होता है, यानी इस प्रकार P है सतह पर लगने वाला दाब, F है सतह पर लंबवत लगने वाला बल, A है सतह पर पृष्ठीय क्षेत्रफल। दाब का एसआई पद्धति में मात्र पास्कल, मात्रक पास्कल होता है। इसकी इकाई न्यूटन प्रति वर्ग मीटर होती है। एक पास्कल दाब एक न्यूटन बल की इकाई क्षेत्रफल के आरोपित करने वाले से उत्पन्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है तो ये आठ मिनट में पहुंचता है। सी। सूर्य की किरणों पर सूर्य की किरणों प्रकाश की गति से चलती है, इसलिए सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी पर आने में आठ मिनट बीस सेकंड का समय लगता है। सूर्य हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा पिंड है और उसका व्यास लगभग तेरह लाख नब्बे हजार किलोमीटर है, जो पृथ्वी से लगभग एक सौ नौ गुना अधिक है। ऊर्जा का यह शक्तिशाली भंडार मुख्य रूप से हाइड्रोजन और हीलियम गैसों का एक विशाल गोला है। नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया द्वारा सूर्य अपने केंद्र में ऊर्जा पैदा करता है। सूर्य से निकली ऊर्जा का छोटा सा भाग ही पृथ्वी पर पहुंचता है, जिसमें पंद्रह प्रतिशत अंतरिक्ष में परिवर्तित हो जाता है, तीस प्रतिशत पानी के भाप में बनाने के काम आता है। बहुत सी ऊर्जा पेड़ पौधे, समुद्र आदि सोख लेते हैं। इसके मजबूत गुरुत्वाकर्षण शक्ति विभिन्न कक्षाओं में घूमते हुए पृथ्वी और अन्य ग्रहों के को इसको इसकी तरफ खींच कर रखती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है? तो ये हो जाएगा दाब। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। जिन राशियों को व्यक्त करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा सही नहीं, उन्हें अदिश राशियां कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल है चाल, दूरी, द्रव्यमान, आयतन, समय, ताप, कार्य, विद्युत धारा, दाब, ऊर्जा इत्यादि। सदिश राशि है जिस भौतिक राशि में मात्रा यानी परिमाण तथा दिशा दोनों निहित हो, सदिश राशि कहते हैं। सदिश राशियों के उदाहरण है वेग, बल, संवेग, त्वरण, विस्थापन, रेखीय संवेग, कोणीय वेग, कोणीय संवेग, चुंबकीय आघूर्ण, चाल, ताप, प्रवणता, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, विद्युत धारा, घनत्व इत्यादि। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी कि विकृति का नहीं है। इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देखते हैं। विकृति वस्तु या पदार्थ में होने वाले विरूपण को प्रदर्शित करती है। बाह्य बल के कारण वस्तु का लंबाई में होने वाला परिवर्तन एवं इसकी प्रारंभिक लंबाई के अनुपात को विकृति कहते हैं। यह दो लंबाइयों का अनुपात है, अतः इसकी कोई इकाई नहीं होती है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, वायु में ध्वनि तरंग होती है तो ये अनुदैर्ध्य की। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। ध्वनि एक यांत्रिक तरंग है, इसे संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। निर्वात में ध्वनि का संचरण नहीं होता है। वायु में ध्वनि का संचरण अनुदैर्ध्य तरंग के रूप में होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पचास प्रतिशत सेंटीग्रेड का मान फ़ारेनहाइट स्केल में कितना है तो 122 डिग्री फ़ारेनहाइट। इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देखते हैं पचास डिग्री सेंटीग्रेड का मान फ़ारेनहाइट स्केल में 122 फ़ारेनहाइट होता है। सेल्सियस तापमान मापने का पैमाना है, इसे सेंटीग्रेड पैमाना भी कहते हैं। इस मापन, इस पैमाने के अनुसार पानी समान दाब पर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर जमता है, सौ डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलता है। सेल्सियस विश्व में तापमान के लिए सबसे लोकप्रिय माप है। यह पैमाना दैनिक वातावरणीय तथा अन्य कामों में काफ़ी प्रयुक्त होता है। अमेरिका व अन्य कई राष्ट्र सेल्सियस के बजाय फ़ारेनहाइट का प्रयोग करते हैं। विश्व भर के लिए तापमान की मानक इकाई केल्विन है, जिसका स्केल पैमाना सेल्सियस के समान है। सेल्सियस एवं फ़ारेनहाइट में संबंध निम्नलिखित सूत्र के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। C by five equal to F minus thirty two by nine, C by five equal to F minus thirty two by nine. Next हम लोग देखते हैं हर्ट्ज क्या माप में क्या मापा जाता है, तो ये आवृत्ति मापा जाता है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। आवृत्ति को हर्ट्ज में मापा जाता है। हर्ट्ज के अंतर्गत घटना को एक सेकेंड में मापा जाता है। कोई आवर्त घटना बार बार दोहराई जाने वाली घटना इकाई समय में जितनी बार घटित होती है उस घटना की आवृत्ति कहते हैं, यानी फ्रीक्वेंसी। आवृत्ति को किसी साइन साइनाकार तरंग की कला परिवर्तन के दर के रूप में समझ सकते हैं। आवृत्ति की इकाई हर्ट्ज साइज प्रति सेकंड होती है। एक कंपन पूरा करने में जितना समय लगता है उसे आवर्त काल कहते हैं। आवर्त काल is equal to one by आवृत्ति होती है, अर्थात T is equal to one by F formula होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं शरीर का तापमान नियंत्रित करता है, तो ये कौन करता है, तो ये हाइपोथैलेमस। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। मानव शरीर का तापक्रम साधारणतः 98 डिग्री 6 फ़ारेनहाइट होता है। मानव शरीर के तापक्रम में स्थिर बने रहने का कारण शरीर में तापक्रम नियंत्रण की एक यांत्रिक जैविक प्रणाली का कार्य करता है। मस्तिष्क का हाइपोथैलेमस भाग इस प्रक्रिया का केंद्र होता है।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं विद्युत धारा किस उपकरण से नापी जाती है? तो एमीटर से मापी जाती है। इसका एक्सप्लेनेशन देखें, एमीटर विद्युत धारा का एसआई मात्रक है। परिपथों में विद्युत धारा को मापने के एमीटर का प्रयोग किया जाता है। किसी विद्युत परिपथ में एक कूलम आवेश एक सेकंड की प्रभावित होता है तो उस परिपथ में विद्युत धारा का मान एक एम्पियर होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं विद्युत शक्ति का इकाई है तो ये वाट है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं, किसी विद्युत परिपथ में जिस दर से विद्युत ऊर्जा स्थानांतरित होती है विद्युत शक्ति कहते हैं। इसका एसआई मात्रक वोट है, वाट है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं एक तत्व में इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की संख्या क्रमशः 18 तथा 20 है, इस तत्व का द्रव्यमान संख्या है। तो इसका आंसर होगा सी, अड़तीस है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं, एक तत्व में इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की संख्या क्रमशः 18 और 20 है, इस तत्व का द्रव्यमान संख्या अड़तीस होगी। किसी परमाणु के नाभिक में स्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या के योग द्रव्यमान संख्या कहते हैं। द्रव्यमान संख्या ए से निरूपित किया जाता है, इसे परमाणु द्रव्यमान संख्या या न्यूक्लियॉन द्रव्यमान संख्या या न्यूक्लियॉन संख्या भी कहते हैं। द्रव्यमान संख्या से ही परमाणु का द्रव्यमान निर्धारित होता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान अपेक्षाकृत नगण्य होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं निम्नलिखित में से किसे हंसाने वाला हंसने वाला गैस कहा जाता है? तो इसे नाइट्रस ऑक्साइड को कहा जाता है। इसका एक्सप्लेनेशन देखिए, नाइट्रस ऑक्साइड को प्राय हंसाने वाली गैस भी कहा जाता है। यह एक रासायनिक अकार्बनिक यौगिक है। सामान्यतः तापमान पर यह रंगहीन अज्वलनशील गैस एक मोहक गंध और हल्के मीठे स्वाद के लिए होती है। एनेस्थीसिया या एनाल्जेसिक प्रभाव के कारण होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व नहीं है? तो ये होगा गैस। इनमें अधातु उपधातु तत्व है जबकि गैस तत्व नहीं है। रासायनिक तत्व या केवल तत्व ऐसे शुद्ध पदार्थ को कहते हैं जो केवल एक ही तरह के परमाणुओं से बने होते हैं या जो ऐसे परमाणुओं से बने होते हैं जिसके नाभिक में समान संख्या में प्रोटॉन होते हैं। सभी रासायनिक पदार्थ तत्वों से मिलकर बने होते हैं। हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन तथा सिलिकॉन आदि कुछ तत्व है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पानी का पीएच मान है तो ये होगा सात होगा। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं, पीएच मान किसी विलयन की अम्लता व क्षारता का एक माप है। पीएच सेवन से कम आने वाले घोल को अम्लीय कहा जाता है। पीएच सेवन से अधिक वाले विलयन को क्षारीय कहा जाता है। शुद्ध जल को उदासीन माना जाता है, इसलिए पीएच मान सात होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं ऑक्सीजन अनुपस्थित होती है तो किरोसिन में उपस्थित होती अनुपस्थित होती है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं, किरोसिन में ऑक्सीजन अनुपस्थित होती है। किरोसिन कच्चे पेट्रोलियम का वह अंश है जो 175 से 275 से ताप पर आसुत डिस्टिल्ड होता है।
इसमें पैराफिन और नेफ्थीन रहता है। इसके भौतिक व रासायनिक गुण उपस्थित हाइड्रोकार्बन के अनुपात, संगठन और क्वथनांक पर निर्भर करता है। इसका रंग हल्का हरा या पीला से लेकर जल सा स्वच्छ हो सकता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है, तो यह होगा आइसोप्रीन का। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। प्राकृतिक रबर आइसोप्रीन का बहुलक होता है। बहुलक बहुत अधिक अणु वाला एक कार्बनिक यौगिक होता है। यह सरल अणु है जिन्हें मोनोमीटर कहा जाता है के रूप में बहुत अधिक इकाइयों को पाइलोमराइजेशन के फलस्वरूप बनता है। प्राकृतिक रबर पौधे के लेटेक्स रूप में प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं ग्लूकोज का सूत्र है, तो ये है C six H twelve O six. इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। ग्लूकोज सरल शर्करा श्रेणी का एक कार्बोहाइड्रेट है जिसका रासायनिक सूत्र C six H twelve O six है। यह एक मोनोसेकेराइड सरल कार्बोहाइड्रेट है जिसमें सी एच ओ के ग्रुप के अणु भी होता है। इस कारण इसे अल्डिहाइडोज भी कहा जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सीओ का, सीओ समूह का आबंध क्रम क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी कि तीन। आइए इसको हम लोग समझते हैं। अधिकतम कोई भी बॉन्ड में तीन, तीन इस मान होता है आबंध क्रम का। तो जैसे कि इसमें कार्बन का पूछा है, सीओ में पूछा है तो कार्बन का छः होता है, ऑक्सीजन का आठ होता है। ये हो गया एटॉमिक नंबर के अनुसार से। तो इसमें हम लोग देखेंगे दस का पूछता है तो दस का तो पहले हो जाएगा एक, फिर उसके बाद ग्यारह का पूछेगा तो एक दशमलव पाँच, फिर बारह का पूछेगा तो दो हो जाएगा, तेरह का पूछेगा तो दो दशमलव पाँच, चौदह का पूछेगा तो ये तीन हो जाएगा। तो ये चौदह है इसलिए बॉन्ड नंबर तीन हो जाएगा। ऐसे इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देख लेते हैं। किसी अणु के में दो या दो से अधिक परमाणु जिस बल के द्वारा एक दूसरे से बंधे होते हैं उसे रासायनिक आबंध केमिकल बॉन्ड कहते हैं। ये आबंध रासायनिक संयोग के बाद बनते हैं तथा परमाणु आपस में अपने से सबके सबसे पास वाली निष्क्रिय गैस इलेक्ट्रॉन विन्यास प्राप्त कर लेते हैं। दूसरे शब्दों में रासायनिक आबंध वह परिघटना है जिसमें दो या दो से अधिक अणु या परमाणु एक दूसरे से आकर्षित होकर जुड़कर एक नया अणु या आयन बनाते हैं। गैस में ये नए अणु स्वतंत्र रूप से मौजूद होते हैं। द्रव में अणु या आयन ढीले तौर पर जुड़े होते हैं और ठोस में ये आवर्ती दोहराव वाले ढांचे में एक दूसरे से मजबूती से जुड़े रहते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं शैवाल और कवक के, के मिलने से लाइकेन बनता है, तो ये होगा म्यूटुअलिज्म। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। शैवाल तथा कवक पादपों के मिलने से लाइकेन बनता है। इस संबंध में शैवाल अलगी का कार्य भोजन निर्माण का करना, जबकि कवक का कार्य जल और खनिज पदार्थों का अवशोषण करना है। इस प्रकार कवक एवं शैवाल दोनों एक दूसरे के लिए लाभदायक होते हैं। इसके संबंध का म्यूटुअलिज्म अथवा सहजैवता कहते हैं।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सौर ऊर्जा एटीपी में बदलती है तो ये क्लोरोप्लास्ट में बदलती है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। जीवों का शरीर अरबों कोशिकाओं से निर्मित होता है। इन कोशिकाओं में अनेक कोशिकांग जैसे mitochondria, ribosome, chloroplast, endoplasmic reticulum आदि पाए जाते हैं। इसमें क्लोरोप्लास्ट को कोशिका का किचन कहा जाता है क्योंकि यह प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा भोजन का निर्माण करता है। क्लोरोप्लास्ट में ही सौर ऊर्जा एटीपी परिवर्तित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण का उत्पाद है तो ये है O2। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण का सबसे महत्वपूर्ण उत्पाद ऑक्सीजन है, जिस पर सभी जीव श्वसन के निर्भर करते हैं। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में सूरज के प्रकाश की उपस्थिति में पौधे की हरी पत्तियाँ के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड और पानी के संयोग से पहले सरल कार्बोहाइड्रेट और बाद में जटिल कार्बोहाइड्रेट का निर्माण होता है। इस प्रक्रिया में ऑक्सीजन एवं ऊर्जा भरपूर कार्बोहाइड्रेट का निर्माण होता है तथा ऑक्सीजन बाहर निकलती है। प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया को निम्नलिखित प्रकार से प्रदर्शित किया जाता है। Six C O two twelve plus twelve H two O plus प्रकाश ऊर्जा equal to C six H twelve O six plus six O two plus six H two O. Next हम लोग देखते हैं निम्नलिखित में से किस, किसकी कोशिका में कोई एंजाइम नहीं होता है। ध्यान रखेंगे नहीं पूछ रहा है तो इसका आंसर होगा विषाणु में नहीं होता। इसका एक्सप्लेनेशन देखिए। प्रश्न में दिए गए लाइकेन, विषाणु, जीवाणु तथा शैवाल सभी में एंजाइम पाया जाता है, अतः इसका उत्तर ई होना चाहिए। बिहार लोक सेवा आयोग ने इसका उत्तर विकल्प बी दिया, अर्थात विषाणु माना है। लाइकेन में उपस्थित एंजाइम कठोर चट्टानों को विघटित करके इसे मिट्टी में परिवर्तित कर देते हैं। जीवाणु तथा विषाणु में उपस्थित एंजाइम पोषी होस्ट में छेदन का कार्य करते हैं ताकि ये पोषी कोशिका में प्रवेश कर सके। शैवालों में अनेक एंजाइम पाए जाते हैं जो इसमें अनेक उपापचयी क्रिया को संपादित करते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मनुष्य के शरीर में किस अंग को लिम्फोसाइट का निर्माण करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा अस्थि मज्जा। आइए इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देखते हैं। लिम्फोसाइट का निर्माण मानव शरीर के अस्थि मज्जा, बोन मैरो तथा थाइमस ग्रंथि में होता है। यही कारण है कि लिम्फ ऊतक लिम्फोइड टिश्यू कहते हैं। लिम्फोसाइट विभिन्न रोगाणुओं के रोगाणुओं से शरीर की सुरक्षा करते हैं। जब कोई रोगाणु जैसे जीवाणु, विषाणु इत्यादि शरीर में प्रवेश करते हैं तो इस प्रकार तो एक प्रकार के रासायनिक प्रतिपिंड एंटीबॉडी का निर्माण करते हैं। यह एंटीबॉडी उस रोगाणु विशेष का मुकाबला करके उसे नष्ट कर देते हैं।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं निम्नलिखित में से किस हार्मोन में आयोडीन मिली होती है? तो ये थायरोक्सिन मिली होती है। इसका एक्सप्लेनेशन देखिए, थायरोक्सिन हार्मोन में आयोडीन मिली होती है। थायरोक्सिन का स्रावन स्रावन गले में स्थित थायराइड ग्रंथि द्वारा किया जाता है। शरीर में यह उपापचयी क्रियाओं का नियंत्रण करता है और वृद्धि ऊपर उत्प्रेरण के रूप में भी कार्य करता है। इस हार्मोन की कमी से बच्चों में जड़वात्मकता तथा वयस्कों में मेडिडीमा नामक रोग हो जाता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं एड्स किसके कारण होता है? तो ये विषाणु के कारण होता है। इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देखते हैं H I V AIDS AIDS H I V से होता है। एड्स स्वयं कोई बीमारी नहीं है, पर एड्स से पीड़ित मानव शरीर संक्रामक बीमारियों जो कि जीवाणु और विषाणु इत्यादि से होती है के प्रति अपनी प्राकृतिक प्रतिरोधी शक्ति खो बैठता है, क्योंकि एचआईवी वह वायरस है जिससे एड्स होता है। रक्त में उपस्थित प्रतिरोधी पदार्थ लसीका कोषों पर आक्रमण करता है। एड्स पीड़ित व्यक्ति के लिए शरीर में प्रतिरोधक क्षमता के क्रमशः क्षय होने की कोई भी संक्रमण यानी सर्दी जुकाम से लेकर क्षय रोग जैसे रोग तक सहजता से हो जाते हैं और इसका इलाज करना कठिन हो जाता है। एचआईवी संक्रमण के एड्स को एड्स की स्थिति तक पहुँचने में आठ से दस वर्ष की या इससे भी अधिक समय लगता है। एचआईवी एड्स से ग्रस्त व्यक्ति अनेक वर्षों तक बिना किसी विशेष लक्षण के बिना रह सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक किसे कहा गया है? तो ये लेवेजियर को कहा गया है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक लेवेजियर को कहा गया है। लेवेसियर का रासायनिक विज्ञान में महत्वपूर्ण योगदान है। उन्होंने ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को पहचाना और नाम दिया, फ्लोगिस्टन सिद्धांत का विरोध किया। लेवोसियर ने मीट्रिक प्रणाली का निर्माण करने की मदद की, तत्वों की पहली व्यापक सूची लिखी और रासायनिक नामकरण के सुधार करने में मदद की। इन्होंने सिलिकॉन के अस्तित्व में भविष्यवाणी की और यह भी स्थापित करने का पहला व्यक्ति था जो सल्फर एक यौगिक के बजाय एक तत्व था। इन्होंने पाया कि हालाँकि पदार्थ अपने रूप या आकार को बदल सकता है, पर इसका द्रव्यमान हमेशा एक ही रहता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं ग्रीन हाउस गैसों में मुख्य घटक होता है, तो ये होगा, इसका आंसर होगा ई, यानी कि सभी होता है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। ग्रीन हाउस गैस पृथ्वी के ग्रह के वातावरण या जलवायु में परिवर्तन और अंततः भूमंडलीय ऊष्मीय के लिए उत्तरदायी है। इसमें carbon dioxide, nitrogen oxide, methane, chlorofluorocarbon, वाष्प तथा ओजोन आदि शामिल है। प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से एक से अधिक विकल्प सही है। अतः इस प्रश्न के उत्तर में एक से अधिक सही होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी थी? तो यह डार्विन ने लिखी थी। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। चार्ल्स डार्विन का मत था प्रकृति क्रमिक परिवर्तन द्वारा अपना विकास करती है। विकासवाद कहलाने वाला यह सिद्धांत आधुनिक जीव विज्ञान का नींव बना। डार्विन ने अपने अवलोकनों से यह स्पष्ट किया है कि सभी प्रजातियां मूल रूप से एक ही जाति की उत्पन्न उत्पत्ति है। इसी सिद्धांत पर आधारित अठारह सौ उनसठ में डार्विन ने द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज प्रकाशित हुई। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, जहाँ जीव रहता है उस सटीक जगहों को क्या कहते हैं? तो उसे आवास कहते हैं। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं, जीवों के रहने के स्थान को आवास कहा जाता है। यहाँ जीव को भोजन, जल और रहने संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। एक ही पारितंत्र में बहुत सारे आवास स्थल हो सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, हड्डियों की पढ़ाई विज्ञान के किस शाखा के अंतर्गत होती है? तो ये ऑस्ट्रियोलॉजी। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं, हड्डियों का अध्ययन विकास की ऑस्ट्रियोलॉजी शाखा के अंतर्गत होता है। जियोलॉजी। जियोलॉजी अथवा भूविज्ञान विज्ञान वह विज्ञान है जिसमें ठोस पृथ्वी का निर्माण करने की वाली शैलों तथा उन प्रक्रियाओं का अध्ययन किया जाता है जिनसे शैलों, भूपाटी और स्थल रूपों का विकास होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सोरोलॉजी। सेरोलॉजी अथवा सीरम विज्ञान सीरम अन्य शारीरिक द्रव्यों का वैज्ञानिक अध्ययन है। नेक्स्ट ओरोलॉजी। ओरोलॉजी के अंतर्गत पर्वतों का अध्ययन किया जाता है। आशा करते हैं आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा और आप लोग को एक आइडिया लग रहा होगा कि आयोग द्वारा कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.